असलाम लीकम आप सब क्यासे हैं मैं मीद कहती हूँ कि आप सब ठीक होंगे आज मैं आपको चिकन नगिट्स बनाना सकाऊंगी चले फिर स्टार्ट करते हैं मैंने चार ब्रेड़े ले लिए दो दो ब्रेड़े करके इसके मैं कनारे उतार दोंगी चारो ब्रेड़ों के हम कनारे उतार लेंगे ब्रेडों के किनारे उतारने के बाद ब्रेडों के हम चार-चार पीस कर लेंगे मैंने 300 ग्राम चिकन बॉनलेस ब्रेस्ट ले लिए एक टेबल स्पूम मैंने लेस्ट नदर का पेस्ट ले लिए आदी टी स्पूम मैंने लाल मिच्की ले लिए नमक खस्बिस जाइका ले लिए आधी टीस्पून मैंने काली मिच की ले लिए अब एक चोपर लेकर मैंने उसमें ब्रेड़े डाल दीए सारी ब्रेड़े डालकर इससे चित्रा से चोप कर लेंगे अब आप देख सकते हैं कि मैंने ब्रेड़ों का ब्रेड़ क्रम सा बना लिये अब हम इसमें चिकन डाल देंगे फिर सारी स्पाइस डाल देंगे फिर इसमें लसंतर का पेस्ट डालकर इसे बंद करके अच्छी तरह से चौप कर लेंगे ताकि इसमें सारा कुछ चौप अच्छी तरह से होजे तब तक इसे चौप करते रहेंगे अब आप देख सकते हैं कि मैंने इसे अच्छी तरह से चौप कर लिया लेकिन ये समूद नहीं है इसे समूद करने के लिए हम थोड़ा सा ओई लिगा कर इसे अच्छी तरह से गून लेंगे तक्रिबन 2-3 मिनट के लिए गून लेंगे ओई लिगा कर अब आप देख सकते हैं कि मैंने इसे समूद कर लिए समूद करने के बाद हम इसे spread कर लेंगे फला लेंगे अगर आप चाहें तो आप बेलने का भी इस्तमाल कर सकते हैं उसके बाद हम इसके चोरस पीस कर लेंगे knife के साथ जिस material का चोरस पीस नहीं बन रहा हम इसे side के कनारे काट लेंगे फिर इनकी चोरस पीस कर लेंगे जो extra material हमने उता रहा है knife के साथ हम इसे दुबारा यूज़ करके इसके चोरस पीस बना लेंगे अब आप देश सकते हैं कि मैंने चोरस पीस कर ली है चोरस पीस काटने के बाद हम एक अंडा लेंगे और उसे फैंट लेंगे ब्रेड करम जितनी जुरूरत है उतना ले लेंगे एक हम पीस उठाते जाएंगे अंडे में डिप करके फिर इसे ब्रेड करम में डिप करते जाएंगे अच्छी तरह से ब्रेड करम इसके पर लगाते जाएंगे फिर इसे एक प्लेट में रखते जाएंगे गरम हो चुक है, अब हमें एक चिकन नगिर्स उठाते जाएंगे और कड़ाई में डालते जाएंगे, मिटियम सी लोग आश पीपकाएंगे तब तक पकाएंगे जब तक इनका कलर गोलडन कलर सा ना ओजए, गोल्डन ब्राउन सा कलर ना होजे वकफे वकफे से इनकी साइडे चेंज करते रहेंगे अब आप दे सकते हैं कि इनका कलर कितना अच्छा सा गोल्डन ब्राउन सा आगया है अब हम इसे एक प्लेट में निकाल लेंगे और बाकी के भी जो बच गए हैं उन्हें दुबारा फिर ऐसे फ्राई कर लेंगे मुझे अमीद है कि आपको मी रेस्पी जुरू पसंद आई होगी अगर आपको मी रेस्पी पसंद आई है तो मैं वीडियो को लाइक करें कुमेंट करें शेयर करें अपनी फैमिली और फैंस के साथ और में चैनल को जुरू सबस्क्राइब करें मेरी और नही रेस्पी देखने के लिए अल्ला आफिस